दोस्तों, मैं Dr. Darbesh आप सबका स्वागत करता हूं। अगर आप घुटने के दर्द से परेशान हो, आपका घुटना कटकट सा आवाज करता है, या फिर थोड़ा ही देर अगर चलते हो वो लॉक हो जाता है, जाम हो जाता है, चल नहीं पाते हो, बैठ जाते हो, रुक जाते हो, यानी लुब्रिकेशन की कहीं ना कहीं कमी हुई है, जिसके कारण खिंचाव और तनाव रहता है घुटने में। काफ मसल्स, थाइज मसल्स धीरे-धीरे तनाव से भर के अपना जो फ्लेक्सिबिलिटी और मूवेबिलिटी है वो खो बैठा है। ये सब समस्या को अगर आप रोजाना फेस कर रहे हो और घुटना बिल्कुल आपका साथ ही नहीं दे रहा है, तो याद रखो आज का वीडियो बहुत ही काम का है। आप सबको कह रखो कि जो भी हमारा रोजाना वीडियो देखते हो वह एक तो सब्सक्राइब करो, साथ-साथ बेल आइकन जरूर बजाओ, क्योंकि इससे आपको रोजाना नई वीडियोज मिल जाएंगे। यार दोस्त के बीच में शेयर करो, और जो ऐसे टिप्स देता हूं इसको हम लोग इकट्ठा करके एक ही जगह एक ही किताब में मैं दे चुका हूं, वो है my health in my hand, करीबन ढाई हजार टिप्स और ACUPRESSURE की पूरी नॉलेज फोटो के साथ my health in my hand आपको मिल जाएगा online अमेजन पे। तो आगे चलते हैं। पहला नियम आप याद रखो, अपने आप को डिहाइड्रेटेड ना होने दें, यानी हर घंटा एक गिलास पानी बैठ के दाहिने हाथ में धीरे धीरे करके पिएं। रोजाना कम से कम चार लीटर पांच लीटर पानी कोशिश करें पीने के लिए। दूसरा है, तला हुआ छना हुआ चीज, ऑयली फूड, जंक फूड बिल्कुल छोड़ दें। मादक द्रव्य कुछ भी लेते हैं, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, शराब, ड्रग्स, कुछ भी आदत है, आज उसको तौबा करें। यानी हड्डी अगर मजबूत नहीं रहेगा, ऑस्टियोपोरोसिस डेवलप होगा, तो आपका घुटना कोई नहीं बचा सकता। तो ये बात को याद रखें। तीसरी बात है, साग सब्जी सफिशिएंट खाएं। D three B twelve immediately check करके देख लें सही है या नहीं है, अगर कमी है तो उसकी परिपूर्ति कराएं। चौथा और जो पांचवा बात है दोस्तों, वो है ड्राई अगर हो गया है आपका घुटना, बिल्कुल ग्रीस खत्म है, तो पहला टिप्स है दोस्तों, आपको रोजाना कम से कम दो अखरोट रात में भिगो के सुबह खानी है और दो अखरोट सुबह भिगो के रात को लेनी है, यानी चार अखरोट कम से कम चाहिए अगर बुरी हालत है। अगर मीडियम लेवल पे प्रॉब्लम है तो रात को दोस्तों दो अखरोट भिगो के सुबह सुबह अगर आप ले लोगे तो आपका काम चल जाएगा और छह महीने के अंदर आपका सर्जरी तहत भी दोस्तों रुक सकती है। बात को समझो, क्या है अखरोट के अंदर। अखरोट में दोस्तों protein, carbohydrate, vitamin E, vitamin B six, calcium और मिनरल्स भरपूर मात्रा में दोस्तों पाए जाते हैं। इतना बेहतरीन चीज है दोस्तों ये कि अगर आप रोजाना, जैसे मैं आपको बताया, इस तरीके से अगर लोगे तो आपके घुटने में ग्रीस बढ़ेगी यानी लुब्रिकेटेड होगी, आवाज आना बंद हो जाएगा, मांसपेशी की तनाव बिल्कुल खत्म हो जाएगी और आप बेहतर ढंग से आराम से चल पाओगे। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होने के कारण हमारा जो घुटने में सूजन होता है, दर्द होता है, इसको ये दोस्तों इमीडिएटली कम करता है। इसके साथ साथ दोस्तों दूसरा जो टिप्स है वो है हरसिंगार के पत्ते। हरसिंगार जिसे पारिजात भी दोस्तों कहा जाता है, इसके फूल, पत्ते और छाल का उपयोग औषधियों के रूप में किया जाता है। तो आपको करना क्या है कि हरसिंगार के तीन से चार पत्ते पीसकर पेस्ट बना लें और एक गिलास पानी में इसको मिला लें। धीमे आंच में धीरे-धीरे पकाएं। जब पानी आधा रह जाए तो उसे छानकर ठंडा करके दोस्तों पीना है आपको, रोजाना पीना है और करीबन तीन महीना रेगुलर पीना है। तो दोस्तों इतना बात बन जाएगा कि आप सोच नहीं सकते। जैसे जैसे टिप्स देता हूँ ऐसे ही ऐसे दोस्तों आपको पालन करनी है। इसके साथ साथ जब भी आपको मौका मिलता है नारियल का पानी दोस्तों जरूर पियो। इसमें बहुत ज्यादा मिनरल्स और मैग्नीशियम भरपूर है, जिससे आपका सूखा हुआ घुटना, ग्रीस कम हो जाने वाली घुटना बिल्कुल नेचुरल तरीके से दोस्तों ठीक होगा और मांसपेशियां काफी मजबूत और उसकी इलास्टिसिटी अच्छी रहेगी। इसके अलावा दोस्तों आप हर रोज खाना खाने के बाद अदरक का पानी पीना है। कैसे? अदरक को दोस्तों एक छोटा टुकड़ा एक डेढ़ कप पानी में डाल के अच्छे से उबाल लें, उसको कूट के डाल दीजिएगा और जब अच्छे से उबलने लगे तो आप उसमें एक चुटकी दालचीनी दोस्तों डालिएगा, दालचीनी पाउडर जो होती है। इसको एक बार ही आप ले लीजिए सुबह ब्रेकफास्ट के बाद, एक बार ले लीजिए लंच के बाद, तो आपका ये दर्द को बिल्कुल ख़त्म कर देगा शरीर से और ये भी एक तरह से आपका फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी बढ़ाएगा, पेन किलर के तरह दोस्तों काम करेगा। इतना अगर आप कर लेते हो, बाकी तो बहुत सारे वीडियो डाला हूं घुटने के बारे में, मजबूती कैसे करोगे, एक्सरसाइज कैसे करोगे, ACUPRESSURE से कैसे ठीक करोगे, मगर ये वीडियो आज का दोस्तों खास है। जैसे कहा इसको ऐसा ही पालन करें और तरीके से अगर आप इसको कर पाए तो दोस्तों आपका रिजल्ट महीने डेढ़ महीने के अंदर एकदम तगड़ा मिलेगा। आशा करता हूं ये वीडियो आपके काम में आएगा, आपको सर्जरी से बचाएगा, दर्द से बचाएगा, इन्फ्लामेशन से बचाएगा, आप रोज़मर्रा का अच्छा ज़िंदगी जी पाओगे। यही मेरी इच्छा है, यही मेरी दुआएं भी है आपके लिए। फिर भी अगर कहीं इतनी बड़ी समस्या है, डॉक्टर आपको सर्जरी के लिए कहा है, चाहे कमर की हो चाहे घुटने की हो, एक बारी आपको मुझे व्हाट्सअप करनी है, रिपोर्ट भेजनी है, एमआरआई हो, एक्सरे हो, अगर पॉसिबल है मुझे लगेगा कि आपको आना चाहिए तो नोएडा आप आएंगे, कुछ समय के लिए इलाज भी मिलेगा और साथ में आपको ट्रेनिंग भी मिलेगी, जिससे घर में होम ट्रीटमेंट भी चलता रहे। दोस्तों, एक चीज़ याद रखो, ट्रीटमेंट की जो किताब है my health in my hand, ये आपका आधा प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है। 25% वीडियो जो मैं बना के देता हूँ उससे भी आपको फ़ायदा हो जाता है। 75% आप लाभ उठा रहे हो, फिर भी कहीं बात नहीं बनती तो देखा जाएगा। हम यहाँ नोएडा में उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कोशिश करते हैं और रोज़ाना कोई ना कोई समस्या को सॉल्व किया जाता है, सर्जरी रोका जाता है। आशा करता हूँ मेरी जो ACUPRESSURE की ट्रेनिंग प्रोग्राम है दिसंबर 2023 9 10 11, इसमें आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आप पेशेंट हैं तो दिखाइए, अगर आप सिर्फ ट्रेनिंग करके कुछ प्रोफेशनली करना चाहते हो तब भी दोस्तों welcome. Double eight two double six seven six three zero three, double eight double zero four zero three seven five eight में व्हाट्सअप करें, जो भी समस्या है उसमें लिख के भेजें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।